नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। उम्मीद है आप सब लोग बहुत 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 अच्छे हो और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और एक न्यू वीडियो पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप लोगों को मैं boat neck princess का blouse cutting करके दिखाऊंगी। बैक साइड पे बोट नेक की तरह, पूरा बोट नेक इसको नहीं बोल सकते, लेकिन फिर भी कोई कोई इसको बोट नेक बोलते हैं। बैक साइड पे बोट नेक की तरह और फ्रंट साइड पे इसका डीप नेक और प्रिंसेस कट होगा। फैब्रिक को बिना कटिंग करके भी आप प्रिंसेस कट कर सकते हो, वही मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगी। और सबसे पहले आप इस ब्लाउज का फिटिंग देख लीजिएगा। ये जो डिजाइन है पूरा डिजाइन सेम टू सेम होगा। वो ब्लाउज जब कंप्लीट होगा वो भी मैं आपको पहन के दिखाऊंगी। इसी मेजरमेंट का सेम ब्लाउज होगा, सेम स्लीव्स होगा इसमें। तो आप इसमें पहले फिटिंग्स देख लीजिएगा कितना अच्छा इसमें फिटिंग्स हुआ है। और बैक साइड भी देख लीजिएगा, देखिए यहाँ पे। तो ऐसे फिटिंग्स आप कैसे पा सकते हो, किस तरीके से कटिंग और सिलाई करने से मेरे जैसा परफेक्ट फिटिंग आप पा सकते हो, वही मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी। वीडियो को बिना स्किप करके पूरा देखिएगा। अगर आपने वीडियो को एक बार पूरा देख लिया ना तो आपको समझ में आ जाएगा कितना इजी है। तो फिर चलिए दोस्तों, एक छोटा सा स्माइल के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं।
पहले हमें बैक पार्ट काटना है। बैक पार्ट के लिए फैब्रिक को मैंने टू फोल्ड किया, यहाँ से ओपन साइड है और यहाँ से जॉइंट साइड है। लंबाई आपको अपने हिसाब से लेना है। मैं यहाँ पे लंबाई 14 इंच रखूंगी। यहाँ पे जो ब्लाउज का अपर चेस्ट है 33 एंड हाफ इंच, इस साइज पे आपका 15 भी हो सकता है। अभी इस पॉइंट को बराबर मिलाना है। अभी यहाँ से शोल्डर लेना है, जितना आपका शोल्डर होगा उसको हाफ करना है और सिलाई मार्जिन के लिए हाफ इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको रख देना है। तो मैंने पे सेवन एंड हाफ इंच लिया और यहाँ से शोल्डर को आपको जरूर डाउन करना है, पौने एक इंच आपको यहाँ पे डाउन करना है। कॉलर हो हाई नेक हो, यहाँ पे आपको पौने एक डाउन करना है और बोट नेक पे दो सौ से तीन सौ। अभी आर्म होल देखिए, यहाँ पे बिल्कुल फिटिंग चिपका हुआ चाहिए तो सिक्स नहीं तो सिक्स इंच से दो सौ ज़्यादा। आप thirty three, thirty four, thirty five size भी सेम मेजरमेंट ले सकते हो। यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंच लिया, सिर्फ ये जो निशान है इसको सीधा करने के लिए मैंने यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंच रख दिया। अभी दोनों पॉइंट को यहाँ पे सीधा करके हमें मिला लेना है। मैं ब्लाउज हमेशा अपर चेस्ट के हिसाब से लेती हूँ, जितना अपर चेस्ट है उसका चौथा हिस्सा लेना है। Thirty three and half inch upper chest है, उसी हिसाब से एट इंच से लगभग दो सौ ज़्यादा है। अभी इसके साथ आपको टू इंच हमेशा एक्स्ट्रा लेना है, कोई भी साइज का हो टू इंच लेने से यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से हो जाते हैं। यहाँ पे और ज़्यादा लेने का जरूरी नहीं है। अभी देखिए आर्म होल शेप के लिए आपको बिल्कुल अंदर की तरफ से देना है, लगभग एक सूत आपको रखना है। यहाँ पे मेजरमेंट करने का कोई भी जरूरी नहीं है। यहाँ से थोड़ा सा देखिए अंदर की साइड से आपको लेना है तो बैक साइड पे बहुत ही फिनिशिंग अच्छा होता है। नीचे की तरफ जरूर आपको डाउन करके देना है, ऐसे ही देने से रिंकल्स बहुत ही कम होता है। टोटल जितना अपर चेस्ट है उससे आपको हाफ इंच कम लेना है कमर के लिए। इस तरीके से लेने से अलग से मेजरमेंट लेने का कोई भी जरूरी नहीं है, फिर भी आप चाहो तो अलग से ले सकते हो। अभी यहाँ पे हो गया है नेक का चौड़ाई। आप यहाँ पे देखिए थ्री एंड हाफ इंच लीजिएगा, ये पूरा बोट नेक नहीं है, जिसके कारण आपको थ्री एंड हाफ इंच लेना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। दोनों पॉइंट को यहाँ पे तिरछा करके मिला लेना है। अभी देखिए यहाँ पे नेक डीप कितना लेना है, आप यहाँ पे थ्री भी ले सकते हो, थ्री एंड हाफ भी ले सकते हो अपनी पसंद के हिसाब से। तो थ्री एंड हाफ इंच लेने से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, देखने में भी अच्छा लगता है। देखिए इस तरह से मिलाने के बाद हल्का सा ऐसे गोलाई में इसमें शेप लगा दो। तो बैक साइड पर थोड़ा डिजाइन होगा, वो, वो भी एक रिक्वेस्टेड है, डिजाइन मैं बाद में दिखाऊंगी सिलाई करते वक्त, अभी ऐसे ही रख दूंगी। उसके बाद देखिए कमर पे हमें टक्स के लिए निशाना लगा लेना है। यहाँ पे फाइव इंच पे मैं रख दूंगी टक्स के लिए और ऊपर की तरफ मैं फाइव एंड हाफ इंच उठा लूँगी। तो इस तरीके से बैक साइड पे टक्स के लिए आपको निशाना जरूर देना है। तो देखिए बैक साइड यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अभी जिस तरीके से निशाना हुआ है उसी तरह हमें यहाँ पे काट कर लेना है। बैक पार्ट काट करने के बाद जरूर आपको स्लीव्स के लिए यहाँ से मेजरमेंट रख देना है। देखिए यहाँ पे सेवन इंच से लगभग पाँच सौ ज़्यादा मिला है, जितना मिला है उससे आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो टोटल यहाँ पे देखिए लगभग एट इंच से हमें दो सौ ज़्यादा यहाँ पे लेना है। हो सके तो एक सौ ज़्यादा लीजिएगा, लेकिन आपको एक से कम कभी भी नहीं लेना है। तो इस तरीके से हमें स्लीव्स काट कर लेना है। स्लीव्स के लिए फैब्रिक को देखिए मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड कर लिया। यहाँ पे पफ स्लीव्स होगा, आप नॉर्मल स्लीव्स भी कर सकते हो। पहले नॉर्मल स्लीव्स के लिए जो मेजरमेंट आते हैं मैं वो ही आपको यहाँ पे दिखाऊंगी। टोटल देखिए सिलाई मार्जिन लेके मैं स्लीव्स का लंबाई लिया इलेवन एंड हाफ इंच। आप भी सेम तरीके से ले सकते हो या अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो। अभी देखिए स्लीव्स का चौड़ाई हमें कितना चाहिए था, एट इंच से लगभग दो सौ ज़्यादा यहाँ पे स्लीव्स का चौड़ाई चाहिए। लेकिन जितना फैब्रिक यहाँ पे पूरा मैं रख दूंगी क्योंकि यहाँ पे पफ स्लीव्स होगा। अगर आप नॉर्मल रखते हो उस टाइम पे पहले जो यहाँ पे जो निशाना भी हो रहा है इसी हिसाब से आप ले लीजिएगा। आपको डिजाइनर स्लीव्स लिए चाहिए तो देखिए ये जो पॉइंट है इसको मिला लेती हूँ और ऊपर की तरफ भी पहले सीधा करके इसको मिला लेती हूँ। यहाँ से देखिए पहले बराबर आपको मिलाना है लंबाई का। चौड़ाई का मेजरमेंट लेने के बाद स्लीव्स को देखिए यहाँ से नीचे की तरफ डाउन करना है। अगर पफ स्लीव्स करना है तो फोर एंड हाफ इंच लेने से हो जाएगा और नॉर्मल स्लीव्स अगर करते हो उस टाइम पे आप फाइव इंच लग दीजिएगा, फिटिंग्स बहुत ही अच्छा होगा। यहाँ पे देखिए ढाई इंच अंदर की तरफ और एक निशाना देना है। अभी यहाँ से नॉर्मल जैसे होता है बिल्कुल वैसे शेप लगा लेना है। और सिंपल स्लीव्स के लिए मोहरी पे हल्का सा यहाँ पे शेप लगा लो, हो गया। लेकिन मुझे यहाँ पे पफ स्लीव्स करना है जिसके कारण मैं यहाँ पे थोड़ा अलग रखूंगी। मोहरी पे जो, जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है पूरा ही रख दूंगी। ऊपर की तरफ भी हमें एक्स्ट्रा लेना है लेकिन ज़्यादा उभर हुआ शेप नहीं रखूंगी, जिसके कारण मैं यहाँ पे देखिए टू इंच पे रखूंगी। टू इंच बराबर यहाँ पे जो मेन मेजरमेंट है वहाँ से एक्स्ट्रा रखूंगी। आपको बहुत ज़्यादा फुला हुआ चाहिए तो आप और भी ज़्यादा यहाँ पे ले सकते हो। देखिए टू इंच लेने के बाद इसको नॉर्मली इस तरीके से शेप लगा लेना है।
लेकिन अगर आपको नॉर्मल स्लीव्स रखना है उस टाइम पे जो एक्स्ट्रा मैंने लिया ये आपको नहीं लेना है, पहले जो मेजरमेंट मिला है उसी हिसाब से आपको रख देना है। और हमें यहाँ पे डिजाइनर पॉप स्लीव करना है, जिसके कारण यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको भी साथ में ले लेना है। और नीचे की तरफ से हमें और एक मेजरमेंट यहाँ पे लेना है, क्योंकि नीचे की तरफ यहाँ पे काट लगा के अलग कर लेना है, बाद में जॉइंट होगा। फोर एंड हाफ इस पे निशाना दे के यहाँ पे रख देना है। बाद में काटूंगी, पहले मैं निशाना लगा के रख दूंगी। अस्तर कटिंग करने के बाद मैं ये काटूंगी, एक साथ यहाँ पे काट लूंगी। तो स्लीव्स का मेजरमेंट भी यहाँ पे हो गया है और कुछ भी नहीं करना है। अभी जैसे है बिल्कुल वैसे हमें काट कर लेना है। साइड पे चाहूँ तो और भी एक्स्ट्रा फैब्रिक जोड़ सकते हो, तब प्लेट्स और भी अच्छा बनेगा। स्लीव्स का मिडल आपको जरूर निकाल के रख देना है। यहाँ पे फ्रंट साइड के लिए शेप देने का कोई भी जरूरी नहीं है। अभी सेम मैं इसके हिसाब से अस्तर काट कर लूँगी। और नॉर्मल स्लीव्स हो तो आपको फ्रंट की तरफ शेप देना है। और यहाँ पे देखिए आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है हुक और आई के लिए, क्योंकि फ्रंट साइड पे इसका हुक आई होगा। अगर बैक साइड पे आप रखना चाहते हो तो बैक पे आप एक्स्ट्रा रख दीजिएगा। इसको पहले बराबर यहाँ पे मिलाना है। मिलाने के बाद जो बैक पार्ट है इसके हिसाब से चारों ओर घुमा के पहले निशाना लगा लेना है। तो आप चाहो तो डायरेक्ट पहले पेपर पे कटिंग करके उसके बाद भी यहाँ पे फैब्रिक पे कटिंग करके प्रिंसेस कट कर सकते हो। लेकिन मैं आपको दिखाऊंगी direct fabric पे आप कटिंग करके बिना अलग करके फैब्रिक को कैसे प्रिंसेस कट कर सकते हो। तो देखिए निशाना हो गया है, अभी बैक पार्ट को हटा लेना है। सबसे पहले आपको आर्म होल के लिए जो पहले बैक पार्ट पे निशाना था उसी हिसाब से आर्म होल के लिए यहाँ पे निशाना लगा लेना है, क्योंकि फ्रंट आर्म होल के लिए हमें हल्का सा शेप देना है। देखिए सिक्स इंच दो सौ ज़्यादा था उसी हिसाब से मिला के यहाँ पे बिल्कुल यहाँ से आपको पौने एक इंच अंदर की तरफ लेना है, वन इंच से दो सूत कम लेना है। इस तरीके से लेने के बाद इसको तिरछा करके शोल्डर के साथ मिला लेना है। कोई भी साइज का हो आपको इस तरीके से फ्रंट आर्म होल के लिए जरूर शेप लगा लेना है, नहीं तो फ्रंट साइड पे आपका बहुत ज़्यादा फुलान होगा। तो देख सकते हो निशाना लगाने के बाद इस तरीके से आपको शेप लगा लेना है और ऊपर की तरफ थोड़ा सा अंदर के साइड से यहाँ पे गहराई से आपको दे देना है। नीचे की तरफ आपको हमेशा वन इंच एक्स्ट्रा रखना है, प्रिंसेस कट हो या नॉर्मल हो, वन इंच आपको जरूर फ्रंट की तरफ एक्स्ट्रा लेना है। अभी फ्रंट नेक डीप लेना है, आप अपनी पसंद के हिसाब से यहाँ पे ले सकते हो। आप चाहो तो seven inch, seven and half inch, six inch या सिक्स एंड हाफ इंच कहीं पे भी ले सकते हो। और यहाँ से देखिए फ्रंट पे मैं ढाई इंच रखूंगी। अभी इसको पहले तिरछा करके ऐसे मिलाना है। मिलाने के बाद देखिए लगभग यहाँ पे भी होगा। देखिए भी में भी थोड़ा सा इस तरीके से देना है, तब भी नेक देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ्रंट नेक डीप हो गया है। अब यहाँ पे बास्ट पॉइंट निकाल लेना है, नाइन एंड हाफ इंच पे बास्ट पॉइंट है।
लेकिन सिलाई के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। टोटल यहाँ पे टेन इंच पे हो गया है। अभी एपेक्स पॉइंट कैसे निकालना है, जितना आपका फुल बास्ट होगा उसका दसवां भाग लेना है। ये जो ब्लाउज है इसका फुल बास्ट है थर्टी एट, उसी हिसाब से मैं यहाँ पे थ्री पॉइंट एट पे निशाना लगाऊंगी। आपका जितना है आप उसी हिसाब से लगा लीजिएगा। सेम मेजरमेंट नीचे की तरफ लेके आना है। अभी दोनों पॉइंट को बराबर मिला लेना है। अभी देखिए यहाँ पे टक्स के लिए निशाना देना है। टक्स आप कितना दे सकते हो, तो फुल बास्ट ज़्यादा हो तो आप यहाँ पे थ्री एंड हाफ इंच रख दीजिएगा। अगर आपका फुल बास्ट बहुत ही कम है उस टाइम पे आप टू इंच से ढाई इंच दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे थ्री एंड हाफ इंच लिया। इसको देखिए इस तरीके से फोल्ड करके इस साइड पे हाफ देना है और इस साइड पे हाफ इंच रख देना है। मतलब जितना मैंने थ्री एंड हाफ इंच लिया उसको मैंने डिवाइड कर लिया दोनों साइड पे। अभी देखिए जो पॉइंट यहाँ पे मिला है यहाँ से वन एंड हाफ इंच ऊपर की तरफ और एक निशाना देना है। जिस तरीके से प्रिंसेस कट पे होता है, कोई भी साइज का हो आपको वन एंड हाफ इंच ऐसे उठा लेना है। उठाने के बाद इसको देखिए जो बास्ट पॉइंट है बिल्कुल बास्ट पॉइंट के साथ तिरछा करके यहाँ पे मिला लेना है। यहाँ से देखिए और भी थोड़ा सा ऐसे शेप लगा लेना है, तब देखने में और भी अच्छा लगेगा, फिटिंग्स भी बढ़िया होगा। अभी देखिए ये पॉइंट और ये पॉइंट दोनों मिलाना है, तो मिलाने के लिए शोल्डर से और एक मेजरमेंट लेना है। यहाँ से देखिए कोशिश कीजिएगा फोर एंड हाफ इंच पे रखने के लिए, फोर इंच या फोर एंड हाफ इंच ऊपर की तरफ देने से इसका फिटिंग्स बहुत ही अच्छा होता है। मैं खुद के लिए तैयार करती हूँ, जिसके कारण मुझे यहाँ पे समझ में आता है कितना ऊपर की तरफ देने से फ्रंट पे रिंकल्स बहुत ही कम होता है। देखिए यहाँ पे हल्का सा नीचे की तरफ और भी मिला देना है। सिलाई करते वक्त मैं ऐसे ही सिलाई लगा लूंगी। तो पूरा प्रिंसेस कट यहाँ पे हो गया है, लेकिन मैं काट करके ओपन नहीं करूंगी। और यहाँ पे मिडल पे देखिए यहाँ पे भी और एक टक्स हम, हमको दे देना है। यहाँ पे टक्स देने से आपका फिटिंग्स बिल्कुल कटोरी ब्लाउज की तरह होता है। हाफ इंच का टक्स देना है, टोटल हाफ इंच टू फोल्ड में ये हाफ इंच है और ओपन करने के बाद ये वन इंच का होगा, जितना मैंने नीचे की तरफ एक्स्ट्रा लिया। अभी देखिए यहाँ पे आपको ढाई इंच एक्स्ट्रा रख देना है, थ्री इंच भी ले सकते हो, उस पर भी कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से देखिए आपका लगभग हाफ इंच एक्स्ट्रा रख देना है, हाफ इंच या पौने एक एक्स्ट्रा रख दीजिएगा। इसको देखिए तिरछा करके ऐसे ही आपको मिला लेना है। मिलाने के बाद नीचे की तरफ देखिए मैं यहाँ पर साइड पे कोई भी टक्स नहीं रखूंगी, जिसके कारण इसको देखिए तिरछा करके हमें मिलाना है। जो निशाना पहले मिला था उसके हिसाब से इसको तिरछा करके हमें मिलाना है। आप चाहो तो साइड पे भी टक्स दे सकते हो, तब फिटिंग और भी बढ़िया होता है। बैक पार्ट लेना है, इसका लंबाई के हिसाब से चेक करना है इसका लंबाई बराबर है या नहीं। नीचे की तरफ थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, अभी रख दूंगी, बाद में कमर पट्टी सिलाई करने से पहले मैं मिला लूंगी। देखिए अगर आप यहाँ पे direct fabric pe कटिंग कर लेते हो वो भी कर सकते हो, लेकिन उस टाइम पे आपको क्या करना है, आर्म होल साइड पे यहाँ पे देखिए लगभग हाफ इंच आपको ऊपर की तरफ ऐसे उठा के यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक रख देना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक रखने से क्या होता है, जब आप यहाँ पे फैब्रिक को कटिंग कर लेते हो और सिलाई करने के बाद आपका फैब्रिक यहाँ पे कम नहीं होता है, आपका आर्म होल बिल्कुल बराबर यहाँ पे फैब्रिक मिल जाते हैं। नहीं तो थोड़ा सा फैब्रिक यहाँ पे कम होता है, कटिंग करके आपको बाद में मिलाना होता है। तो मैं यहाँ पे कटिंग नहीं करूँगी बीच में से, बिना कटिंग करके मैं आपको आज प्रिंसेस कट ब्लाउज तैयार करके दिखाऊंगी। आप सिंपल ब्लाउज को इजीली प्रिंसेस कट ब्लाउज में कन्वर्ट कर सकते हो, वही मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं पे स्किप मत कीजिएगा। जहाँ जहाँ पे टक्स के लिए निशाना है बिल्कुल वहीं पे हल्का हल्का काट लगा के रख देना है। अभी देखिए जो निशाना एक साइड पे हुआ है, अभी सेम निशाना हमें दूसरे साइड पे लगा लेना है। तो फैब्रिक को बराबर पहले यहाँ पे मिला के रख दो। अभी ऊपर की तरफ से देखिए हल्का सा यहाँ पे इस तरीके से दबा देना है। तो दबा देने से क्या होता है, जो निशाना है, चौक का निशाना है, दूसरे साइड पे यहाँ पे देखिए हल्का सा आने लगेगा। तो जो निशाना यहाँ पे दिखाई दे रहा है सेम निशाना को हमें दोबारा बराबर करके यहाँ पे मिला लेना है। आप चाहो तो मेजरमेंट करके भी यहाँ पे निशाना लगा सकते हो। देखिए यहाँ पे निशाना बहुत ही अच्छे तरीके से हो गया है। अभी इसके हिसाब से हमें सेम अस्तर काटना है और सिलाई देखिए कैसे होगा, बिल्कुल इस तरीके से यहाँ पे सिलाई होगा। सिलाई के बाद टक्स का एक्स्ट्रा फैब्रिक मैं काट लूंगी। तो देखिए सेम बराबर आपको अस्तर काट कर लेना है। और यहाँ पे देखिए अस्तर मैंने कटिंग कर लिया और सिलाई कैसे करना है इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना है, वहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा देखने को मिल जाएगा। इस ब्लाउज पर जितना मैंने अभी तक समझाया, अगर आपको कहीं पे समझने में थोड़ा सा दिक्कत हुआ है आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट के द्वारा बता देना, मैं दोबारा से आपको समझाने की कोशिश करूँगी।
देखा ना दोस्तों कितना इजीली मैंने आपको कटिंग यहाँ पे समझा दिया। अगर कटिंग आपको समझ में आ गया ना, सिलाई में भी कोई दिक्कत नहीं होगा। और सिलाई भी मैं आपको डिटेल से समझाऊंगी कहाँ पे क्या करने से मेरे जैसा परफेक्ट फिटिंग्स हो सकता है, वो सिलाई करते वक्त मैं आपको समझा सकती हूँ। तो कटिंग और सिलाई का वीडियो दोनों देखिएगा। ज़्यादातर लोग कटिंग देखते हैं, सिलाई नहीं देखते हो यार। सिलाई नहीं देखते तो आपको कैसे समझ में आएगा कहाँ पे क्या करना है, तो सिलाई भी जरूर देखिएगा। और यहाँ तक अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक कमेंट कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा शेयर करने का। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू है, वीडियो पसंद आने पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें मेरे आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो आज के लिए वीडियो यहाँ तक है।